काव्य निकुंज के सभी दर्शकों को प्रोफेसर राजीम शर्मा का साधर नमस्कार, साधर प्रणाम। आशा है आप स्वस्थ होंगे, प्रसन्न होंगे, मस्त होंगे। काव्य निकुंज के आज के एपिसोड में हम आपकी मुलाकात करवाने जा रहे हैं एक युवा कवी से, युवा कवी का नाम है गौरव साक्षी, गौरव साक्षी बहुत अच्छे गीत गाते हैं और जितनी अच्छी तरह वे गीतों को गाते हैं, उतनी अच्छी तरह से ही ग इसे राम जी के जीवन पर राम होना सहज तो नहीं है मगर हो सहज जो गया हो वही राम है राम होना सहज तो नहीं है मगर हो सहज जो गया हो वही राम है पंक के मध्य भी खिल खिलाता हुआ हो जलज जो गया हो वही राम है राम होना और क्यों राम सहज है श्रम की पगडन दियों के सिवा राम ने दूसरा कोई भी पथ चुना ही नहीं एक रात्री को उनके भागे का निर्धारन होना था एक समय था कि वे उस समय के सबसे बड़े राज जी के समराठ होने वाले थे नचानक से उनको वन जाने का आदेश दिया जाता है और राम वो चुनते हैं जो उन्हें आदेश मिलता है श्रम की पगडंडियों के सिवा रामने दूसरा कोई भी पथ चुना ही नहीं एक वचन जो पिता का सुना तो कभी अन्य कोई कथन फिर सुना ही नहीं इक वचन जो पिता का सुना तो कभी, अन्य कोई कथन फिर सुना ही नहीं राज वैभव अनुज के लिए हर्ष से क्षन में तज जो गया हो वही राम है राम होना सहज तो नहीं है मगर हो सहज जो गया हो प्रभुशी राम अपने समय के सबसे बड़े राज के राजकुमार इतने बड़े सामराज जी के राजकुमार वह जब बन के लिए गये थे तो किन-किन लोगों की उन्हें सहायता नहीं मिली होगी और उन्होंने किन-किन लोगों की साहता लिए मैं पंक्तिया रखता हूँ राज महलों से बिंती नहीं की कभी आम जन को हिसंग में मिलाते चले राज महलों से बिंती नहीं की कभी आम जन को हिसंग में मिलाते चले संग के वट के सरिता हुवे पार तो, संग के वट के गंगा हुवे पार तो, बेर शबरी के जूठे भिखाते चले धर धरा पर मुकुट स्वर्ण का शीश पर मल के रज जो गया हो, वही राम है, राम होना सहज तो मित्रों, रामचरित मानस में गटना का जिक्र है और वालमी की रामायन में भी उस गटना का जिक्र है, जिसके कारण ये समूचा प्रकरण हुआ, मैं बहुत विरमरता के साथ उस बात को कहना चाहता हूँ, कहने की कोशिश करता हूँ, सुनिएगा, हम कहां गलती करते हैं, हमे की छटा जो कहीं जान की के रिदय को अधिक यूं लुभाती नहीं है परमसत्य होता नहीं अप हरन है परमसत्य होता जो सिया लांग रेखा को जाती नहीं है परमसत्य होता नहीं अप हरन जो सिया लांग रेखा को जाती नहीं सेन संग पार सागर सिया के लिए सेन संग पार सागर सिया के लिए धेर धज जो गया हो वही राम है राम होना सहज तो नहीं है मगर हो सहज जो गया हो वही राम है राम होना बहुत बहुत धन्यवाद तो ये थे कवी गौरव साक्षी आशा है काव्य निकुंज का आज का एपिसोड आपको पसंद आया होगा कवी प्रोफेसर राजीव शर्मा को इजासत दीजिए अगले काव्य निकुंज के एपिसोड में आपसे फिर भेट होगी तब तक के लि झाल